जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। बात करेंगे इस वीडियो शिक्षा के मूल तत्व फंडामेंटल ऑफ एजुकेशन के चैप्टर नंबर 12, जहां पे हम डिस्कस करेंगे राज्य एक सक्रिय एवं अनौपचारिक अभिकरण के रूप में state as an active informal agencies. दोस्तों हम डिस्कस कर रहे थे अभिकरण एजेंसीज ऑफ एजुकेशन के बारे में, जिसमें हमने अभिकरण के सारे टाइप्स देखे, सक्रिय, निष्क्रिय, औपचारिक, अनौपचारिक, निरौपचारिक, सारे टाइप्स ऑफ एजुकेशन के एजेंसीज हमने अभिकरण को देख रखे हैं और वन बाय वन उसको हम एक्सप्लेन कर रहे थे। तो आज चैप्टर नंबर 12 में जानेंगे कि state as an active informal agencies यानी कि एक शिक्षा अभिकरण के रूप में राज्य किस प्रकार सहायता करता है बच्चों को सीखने में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो आपसे पूछे जाते हैं। तो कई बार ये सवाल पूछे गए हैं, जैसे राज्य से आप क्या समझते हैं, राज्य से आप क्या समझते हैं, राज्य शिक्षा में क्या संबंध है, इसकी व्याख्या करिए। कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। और सवाल आपसे ये भी पूछा था कि राज्य शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरण के रूप में किस प्रकार है और वर्णन करिए, या फिर छोटे प्रश्नों में आपसे पूछा जाता है कि राज्य की विशेषता को स्पष्ट करिए, राज्य का अर्थ और राज्य की परिभाषा। तो वन बाय वन हम सीरियल वाइज जानेंगे। सबसे पहले कि राज्य कहते किसे हैं, इसकी विशेषताएं क्या हैं और राज्य के शिक्षा में क्या संबंध है, राज्य की शिक्षा में क्या भूमिका है, वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। तो बच्चों हम यहाँ से शुरू करते हैं कि राज्य भी शिक्षा का एक अभिकरण है। अभिकरण का मतलब वह संस्था या वह स्थान जहाँ से बच्चे कुछ सीखते हैं, ठीक है, जो हमें कुछ सिखाता है। तो शिक्षा हम जहाँ से प्राप्त करते हैं उसे अभिकरण यानी कि एजेंसी के रूप में जानते हैं। जैसे स्कूल भी हमारा अभिकरण हो सकता है, हमारा समाज, हमारा परिवार, हमारे आसपास मित्र भी हमारे एक एजेंसीज ऑफ एजुकेशन हो सकते हैं जहाँ से हमें शिक्षा प्राप्त होती है। चलिए, तो राज्य भी शिक्षा का अभिकरण है। शिक्षा का समुचित प्रबंध करना राज्य का आवश्यक कार्य है। विद्यालय, परिवार, समाज आदि तो शिक्षा के कार्य करते हैं, राज्य भी अनौपचारिक रूप से व्यक्तियों को शिक्षित, शिक्षित करता रहता है। बिना किसी निश्चित नियम, स्थान या समय आदि के व्यक्ति राज्य से कुछ ना कुछ सीखता रहता है। हम हमेशा राज्य से सबसे बड़ी चीज़ हम क्या सीखते हैं कि कैसे नेतृत्व किया जाता है, कैसे समाज को चलाया जा सकता है। अब राज्य की अगर हम परिभाषा की बात करें तो बड़े-बड़े विद्वानों ने अलग-अलग परिभाषाएं देखी। जैसे मैकाइवर एवं पेज ने कहा था कि राज्य एक ऐसा संगठन है जो किसी निश्चित भूभाग पर सर्वशक्तिमान सरकार के माध्यम से शासन करता है। सर्वशक्तिमान, जैसे उत्तर प्रदेश में भी भाजपा का शासन है तो सभी शक्तियां किसके पास है? भाजपा सरकार के पास है। यह समान नियमों द्वारा व्यवस्था कायम रखते हैं, एक सामान्य नियम बनाते हैं हर एक जाति हर एक वर्ग के लिए, और इस प्रकार से सामाजिक व्यवस्थाएं को कायम रखते हैं। तो इस प्रकार से बहुत ही अच्छा डेफिनेशन दिया था मैकाइवर ने।
अगर हम ग्लिन और ग्लिन के अनुसार इसकी अगर डेफिनेशंस की बात करें तो राज्य एक निश्चित भूभाग में बसे व्यक्तियों का प्रभु सब सत्ता संपन्न राजनीतिक संगठन है। प्रभु सत्ता संपन्न मतलब अभी सत्ता पे जिसका आसन हो उस वो राजनीतिक संगठन हमारे राज्य के निश्चित भूभाग में व्यक्तियों को क्या करता है, उसके ऊपर संगठन शासन करता है, उस पर आदेश देता है। तो ये डेफिनेशन दिया था ग्लिन और ग्लिन के अनुसार। The state is the sovereign political organisation of the individual individual occupying a definitely territory, मतलब एक निश्चित भूभाग है। कोई ऐसा नहीं कि भाजपा की सरकार अगर यूपी में है तो वो बिहार पे भी शासन लागू कर सकती है, ऐसी बात नहीं है। बिहार के निश्चित भूभाग के लिए एक उसकी अलग सरकार है, एक अलग राज्य है। तो ये हो गई बात राज्यों की परिभाषा की। अगर हम और बात करें एक राज्य की विशेषता क्या होती है, तो आपने देखा कि एक राज्य एक भौगोलिक सीमा के आबद्ध है। मैंने बताया कि यूपी की सीमाएँ यूपी में ही काम करेंगी, वो बिहार के नियम में काम नहीं करेंगे। यानी कि एक राज्य एक सीमा के अंदर आबद्ध होता है, निश्चित होता है। राज्य अपना नियंत्रण एक निश्चित आबादी तक ही रखता है, ऑब्वियस सी बात है। राज्य सरकार के माध्यम से अपने कार्यकलापों को संपादित करता है। राज्य की सरकार जनता द्वारा चुनी जाती है और जनता हित के लिए कार्य करती है। ये एक राज्य की विशेषता है कि जो सरकार बनेगी, जो गवर्नमेंट बनेगी, वो उस राज्य के लोग ही चुनेंगे। जैसे दिल्ली में आप यूपी की जाके वोट नहीं दे सकते कि आप दिल्ली के मुख्यमंत्री नहीं चुन सकते। क्यों? क्योंकि वहाँ पे दिल्ली की जनता चु-, चुनाव करेगी। राज्य अपने अधिकार क्षेत्र तक बाह्य आक्रमण से सुरक्षा करता है। कोई भी राज्य नहीं चाहेगा कि कोई दूसरे राज्य या किसी दूसरे कोई बाहर से आपका आक्रमण करे, तो राज्य जो अपने सीमा के अंदर के लोगों की, अपने सीमा के अंदर के क्षेत्र की वो स्वयं सुरक्षा करता है। तथा आंतरिक विद्रोह, अगर ऐसा भी नहीं कि राज्य के अंदर ही कोई विद्रोह हो जाए तो उस सबसे क्या करता है, नागरिकों की सुरक्षा करता है। राज्य समानता पर आधारित दृष्टिकोण अपनाकर विभेदकता को समाप्त कर सबके विकास का अवसर करता है। विभेदीकरण मतलब जो भी अगर भेदभाव है उसे समाप्त करके सबका एक समान क्या करता है, विकास करता है। अगर हम राज्य के शैक्षिक कार्य की बात करें कि एजुकेशन में एक इंस्टीट्यूट, एक स्टेट क्या करता है, एक राज्य क्या करता है, तो विद्यालयों तथा अन्य शिक्षक केंद्रों की व्यवस्था करना, शिक्षण केंद्रों की व्यवस्था करना। राज्य में कितने विद्यालय हैं, गांव में कितने दूरी पर विद्यालय हैं, इन सब की व्यवस्था करना है राज्य का कार्य है, अर्थात राज्य में शासित उस सरकार का काम है। निश्चित स्तर तक शिक्षा को अनिवार्य करना। जैसे फिलहाल हमारे क्या है बच्चों, हमारे चौदह साल तक बच्चों का अनिवार्य शिक्षा है कि बच्चों को चौदह साल तक शिक्षा देना ही देना है, निःशुल्क शिक्षा देना है। तो ये राज्य इस सब की व्यवस्था करती है। अच्छे के व्यय को पूरा करना, अच्छा मतलब शिक्षा के, माफ़ कीजिएगा, शिक्षा के व्यय को पूरा करना कि शिक्षा में जो व्यय होता है उस पर सरकार उसको पूरा करने का उपाय ढूंढती है।
विद्यालय पद्धति पर समान नियंत्रण एवं निर्देशन देती है। जैसे अभी ठंडियों में क्या हुआ, सरकार ने आदेश दिया कि सर्दियों में छुट्टी कर दी जाए बच्चों, तो ये सब क्या है बच्चों, नियंत्रण और निर्देशन सरकार करती रहती है, राज्य करती रहती है। योग्य शिक्षकों की व्यवस्था, ठीक है, कि बच्चों के लिए अच्छे से अच्छे टीचर की व्यवस्था करना किसका कार्य है, राज्य का कार्य है। बालकों की शिक्षा के लिए अभिभावकों को प्रेरणा, तरह तरह के शिविर निकाल के, तरह तरह के स्लोगन के जरिए, तरह तरह के मार्च के जरिए हम सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़े सब बढ़े, बेटी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये सब नारों के साथ हम क्या करते हैं, अभिभावकों को प्रेरणा देते हैं। और शिक्षा संस्थानों में सैनिक शिक्षा की व्यवस्था कराते हैं ताकि जब भी देश की सुरक्षा की बात हो, जैसे कि हमारा एनसीसी, ये सारी चीज़ें क्या हैं, सैनिक शिक्षा की व्यवस्था है। शैक्षिक अनुसंधान को प्रोत्साहन, परिवार को विद्यालय के निकट संपर्क में लाना, बहुत अगर दूर है विद्यालय तो उस गांव में एक विद्यालय की व्यवस्था करना, नागरिकता का प्रशिक्षण, ठीक है, सिटीजन्स को ट्रेन करना, एक अच्छा नागरिक बनाना, ये सारे क्या है बच्चों, राज्य के शैक्षिक कार्य हैं। चलिए समझ में आ गई बात। अब हम बात कर लेते हैं कुछ राज्य के और शैक्षिक कार्यों पर, जैसे कि शैक्षिक प्रशिक्षण की आवश्यकता, जो टीचर हैं उन्हें भी ट्रेनिंग दी जाए। और प्रौढ़ शिक्षा की अवस्था, मतलब कोई बच्चा अगर एडल्ट एज में पढ़ना चाहता है तो इस बात की भी सुविधा दी जाए कि वो एडल्ट एज में यानी कि प्रौढ़ अवस्था में वो शिक्षा हासिल कर सके। ये सब राज्य के कार्य हैं, ठीक है बच्चों। अब आइए, अब इन्हीं सारी चीज़ों को आप अपने अपने शब्दों में एक्सप्लेन तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी सहायता चाहिए तो उसके नोट्स मैं यहाँ पे आपको प्रोवाइड करता हूँ। जैसे विद्यालय तथा अनौपचारिक शिक्षा केंद्रों की व्यवस्था करना, तो ये सब राज्य का कार्य है। अब इसमें आप देखेंगे कि राज्य को विभिन्न स्थानों की आवश्यकताओं के अनुसार सभी प्रकार के विद्यालयों, प्राथमिक, टेक्निकल आदि व्यवस्था करनी चाहिए। ये सब राज्य का कार्य है, ठीक है बच्चों। ठीक उसी प्रकार से निश्चित स्तर से शिक्षा को अनिवार्य बनाना, जैसे प्राथमिक स्तर तक सभी बच्चों को लिए शिक्षा अनिवार्य कर देना चाहिए कि अगर कोई माँ बाप इस उम्र तक बच्चे को नहीं पढ़ाता है तो वो तो है हमारे पास चौदह साल तक बच्चों के लिए शिक्षा अनिवार्य है कि नहीं, उन्हें पढ़ाना ही पढ़ाना है, ठीक है बच्चों। अब आइए, शिक्षा के व्यय पूरा करने का उपाय ढूंढना। अब सरकार जैसे अलग अलग तरीकों से टैक्स लगा के शिक्षा में छूट करती है, निःशुल्क शिक्षा देती है, छात्रवृत्ति अनुदान देती है, ये सारी चीज़ें क्या करती है, एक राज्य व्यवस्था करती है। शैक्षिक कार्य के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। अब आइए, विद्यालय पद्धति के सामान्य नियंत्रण एवं उसका निर्देशन, जैसे मैंने बताया कि जनरल कंट्रोल एंड डायरेक्शन देना स्कूल सिस्टम्स को, जैसे समय समय पे एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लाकर, एनसीएफ लाकर, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क लाकर हम क्या करते हैं, शैक्षिक कार्य को और शैक्षिक संरचना को नियंत्रण करते हैं और दिशा निर्देशन देते हैं। ये राज्य का कार्य होता है। योग्य शिक्षक की व्यवस्था करना, मैंने बताया आपको कि टैलेंटेड टीचर, जो भी प्रोविजंस ऑफ विशेष टीचर है, इसकी व्यवस्था करना राज्य के अंतर्गत का, काम होता है। ठीक उसी प्रकार से इन सारे पॉइंट्स को, जैसे अभि अभिभावकों को प्रेरणा देना, सैन्य शिक्षकों की व्यवस्था करना, ये सारे क्या है बच्चों, राज्य के शैक्षिक कार्य हैं। फिर बात आ जाती है वही पॉइंट पे किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों राज्य से आप क्या समझते हैं, राज्य की क्या विशेषताएं होती हैं, राज्य का अर्थ क्या होता है, इन सारे चीज़ों से कई बार प्रश्न पूछा जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत सहायक होगी, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। चीज़ें अच्छी लगी हो लाइक करके आप मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, मुझे बहुत खुशी होगी। और कमेंट में अपनी राय देना जरूर हमें ज़रूरी समझें, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। देखते रहिए, पढ़ते रहिए, साथ जुड़े रहिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।